बहुत दिनों बाद जाके टाइम मिला है सारस पच्छी को जासे इतना परिसान है कि हम क्या बताएं बहुत याद आती हो इसकी और वो पहले मेरे घर से समस्पूर पच्छी बिहार लेकर गया जाया गया वो पूरी कहानिया आज आप लोगों को बताते हैं पहले समस्पूर पच्छी बिहार लेकर जाया गया वो जो मेरे घर से लगभग दूर होगा 50 किलो मेटर वहां पर उसको रखा जाता है और रखने के बाद एक दिन बाद जब उसके खुलोई में छोड़ा जाता है दूसरे दिन तो वो मुझको फोजते हुए निकल पड़ती ह वहां से समस्पूर से काफी दूर निकल कर एक गाउं में जब कुछ लोग दिखाई देते हैं तो वहां नीचे आती है तब तक उसको जंगली कुट्टे घेर लेते हैं फिर एक लड़का उसकी जान बचाता है और वो जान बचाने के बाद वो अपनी जान पे खेल के जाता है फिर वो काटने भी दोड़ती है उसको लड़के को हमने वीडियो में देखा है उस लड़के का तहे दिल से सुख्रिया कि उसने उसकी जान बचाई वरना कोई भी अप्रिये घटना घट सकती थी तो उसके बाद फिर वहां से इसको फिर दुबारा समस्पूर के व अगबग 72 घंटे वो किचन में बंद रहती है और बंद रहने के बाद फिर वहां से अपनी जो प्रिकिर्या होती है कोई प्रिकिर्या करते हैं अपन खिलाने पिलाने की वो खाना नहीं खाती वह तड़कती रहती है फिर बीच में एक दिन लखनौ से चिडिया घर वाली ग रख देती हैं रख देते हैं वहां उसको फिर कॉरंटीन किया जाता है लगबग 15 दिन के लिए और अभी 15 दिन नहीं होने चार दिन हुए हैं उसको सिर्फ चार या पांस दिन हुए हैं और चार पांस दिन में काफी वो दूबला हो चुका है कल हम गए थे मिलने उससे और तो वहां हमने देखा कि उसको एक छोटे से फिजडे में कैद किया गया हुआ है एक दम छोटा सा है कर दो कर दो है झाल